नमस्ते दोस्तों, welcome back to Pink she. कौन नहीं चाहता है कि उसकी स्किन क्लियर, स्पॉटलेस, ग्लोइंग और ग्लॉसी हो, लेकिन हम लोगों में से ज़्यादातर लोगों के साथ ऐसा नहीं होता है। इसके बजाय हमारे चेहरे पे बहुत सारे पिंपल्स के दाने होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, चेहरे पे बहुत सारी पिगमेंटेशन होती है। ऐसा होने का रीज़न हो सकता है जेनेटिक्स, खान पान और हमारी कुछ गलत आदतें। अगर आप भी ऐसी किसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आप इस सात दिनों का चैलेंज ज़रूर लीजिए। इसमें बताए हुए मेरे दो स्टेप्स को आप सात दिनों तक डेली फॉलो कीजिए। इसको इस्तेमाल करने से आपके चेहरे पे फ़र्क ना पड़े तो ऐसा हो ही नहीं सकता है। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव दो होम रेमेडीज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो आपके चेहरे में चार चाँद लगा देंगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आती रहती हूँ। और साथ ही अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं तो आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं pinkshe फाइव फोर फाइव पर। तो सबसे पहला हमारा स्टेप होगा चेहरे को क्लीन करने का। इसके लिए हम DIY natural face cleanser बना के रेडी करेंगे। इसके लिए हमको चाहिए होगा कच्चा दूध। कच्चे दूध को अगर फ्रिज में रख दो तो वो हल्का गाढ़ा हो जाता है, उसके ऊपर ऊपर इस तरह से गाढ़ी मलाई आ जाती है। तो आप इस कच्चे दूध की मलाई का अपने फेस को क्लीन करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यह बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है अपने फेस को क्लीन करने का। दो से तीन चम्मच जितना भी आपके चेहरे के लिए काफ़ी हो आप उतना ले सकते हैं कच्चा दूध। इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे रोज वाटर। तो मैं इसमें दो चम्मच ऐड कर रही हूँ रोज़ वाटर। ये हमारे चेहरे को फ्रेशनेस देता है, साथ ही साथ मिल्क का जो चिकनापन होगा उसको भी कम करेगा। इसके बाद इसमें एक चुटकी ऐड कर दीजिए हल्दी पाउडर को। मैंने ये नॉर्मल किचन की हल्दी का ही यूज किया है। और फिर इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो इस तरह से ये हमारा hundred percent natural homemade cleanser बन के रेडी हो चुका है, जो कि चेहरे को बहुत ही अच्छे से क्लीन करता है, स्किन को सॉफ्ट रखता है, ड्राइनेस को दूर करता है, चेहरे की डलनेस को ख़त्म कर देता है। और इसको यूज करने के बाद में आता है चेहरे पे नेचुरल ग्लो। कॉटन को इस क्लींजर में आपको डिप करके अपने चेहरे को साफ करना है। ये आपके चेहरे से जो भी डर्ट गंदगी होगी उसको निकाल देता है, साथ ही आपके पोर्स में जो भी मेकअप पाउडर जो भी होता है उसको रिमूव कर देता है और देता है बेबी सॉफ्ट स्किन। इसको यूज करने के बाद में आप अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए, उसके बाद में मॉइस्चराइजर को अप्लाई कर लीजिए। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने सेकंड स्टेप की तरफ। इसके लिए हम बना के तैयार करेंगे फेस पैक। तो हमको चाहिए होगा एक मीडियम साइज का पटेटो। इसका छिलका निकालने के बाद में इसको ग्रेट कर लीजिए। आप चाहें तो इस पटेटो को मिक्सर में डाल के पीस भी सकते हैं, क्योंकि हमको चाहिए होगा पटेटो जूस। तो आलू का रस चेहरे के दाग धब्बे और स्किन पिगमेंटेशन से बहुत ही अच्छे से फाइट करता है। साथ ही साथ ये नेचुरल स्किन ब्लीचिंग का भी काम करता है। इसके रेगुलर इस्तेमाल से स्किन काफ़ी ब्राइट हो जाती है, कलर साफ हो जाता है इसके रेगुलर इस्तेमाल से। स्टेनर में डाल के किसी चम्मच से प्रेस करके इसका अच्छे से जूस निकाल लीजिए। जब भी आपको फेस पैक अपने चेहरे पे लगाना हो तभी पटेटो जूस निकालिए, क्योंकि थोड़ी देर रखने के बाद में पटेटो जूस का जो कलर होता है वो डार्क होने लगता है। इसके बाद इस पटेटो जूस में हम ऐड करेंगे लेमन को। मैं यहाँ पे हाफ लेमन का यूज कर रही हूँ, आपको लगभग दो टीस्पून लेना होगा लेमन जूस। पटेटो जूस में लेमन जूस को ऐड करने से इसका कलर कुछ इस तरह का हो जाता है, लाइट हो जाता है कलर।
ये दोनों ही जूस हमारी स्किन के लिए बहुत ही लाजवाब होते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर को। मैं यहाँ पे ये अफ्रीकन कॉफ़ी पाउडर का यूज कर रही हूँ। इस कॉफ़ी की स्पेशलिटी ये है कि ये घुलती नहीं है इसमें, ये दाने दाने इसमें बने रहते हैं, तो ये एक स्क्रबिंग का काम करती है। इस कॉफ़ी को बॉईल भी कर लो उसके बाद में भी ये मेल्ट नहीं होती है, लेकिन आपके पास जो भी कॉफ़ी अवेलेबल हो आप उसका यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मुल्तानी मिट्टी का पाउडर। जितनी ज़रूरत हो उतना मुल्तानी मिट्टी का पाउडर आप इसमें ऐड कर सकते हैं।
मुल्तानी मिट्टी ऑयली स्किन वालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये स्किन से ऑयल और सीबम को सोख लेती है और चेहरे में एक फ्रेशनेस देती है। इसके अलावा अगर आपकी स्किन ड्राई है तब भी आपको मुल्तानी मिट्टी का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। इससे आपके चेहरे पे ग्लो दिखेगा, चमक आएगी और स्पॉटलेस स्किन बनेगी। तो हमारा फेस पैक बन के रेडी हो चुका है। इसके बाद में इसको आपको लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए आपको अपने फेस पे लगा के छोड़ देना है, या फिर जब तक मुल्तानी मिट्टी सूख न जाए तब तक आप इसको लगा के छोड़ सकते हैं। चेहरे को धुलने के बाद में मॉइस्चराइजर को अप्लाई करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप ये दो स्टेप रोज़ाना फॉलो करते हैं, चेहरे को क्लींजिंग और फेस पैक का इस्तेमाल, तो इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पे ज़बरदस्त चेंज देखने को मिलेगा। चेहरा स्पॉटलेस हो जाएगा, क्लीन हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, चमक जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और हाँ, जाते जाते pink she channel को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्ते।